भगवान शिव का अपमान है। जहां भगवान शिव है वहां तो हम श्रद्धा से बात करते हैं, आस्था से बड़ी कोई चीज नहीं है। जेब से निकाला एक फोटो और दे, भगवान शिव कोई कोई फिल्मी कलाकार थोड़ी है। भगवान शिव देवादिदेव महादेव, नमामि शमीशान निर्वाण रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्मवेद स्वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकाशमाकाश वासो भजेयम। ये गलत है, मैं इसकी घोर निंदा करता हूं। सबसे पहले तो माफी मांगनी चाहिए rahul gandhi जी को कि भगवान शिव कोई नौटंकी के पात्र थोड़ी है जिस तरह जेब से निकालो संसद के पटल पर रख दो। दूसरी बात, उन्होंने हिंदुओं को कोसने का ठेका ले रखा है क्या? आप हिंदुओं को हिंसक कह रहे हैं, हिंसा से हिंदुओं का मतलब क्या? जिस धर्म में चींटी को मारने की अनुमति नहीं है उस हिंदू समाज को आप हिंसक बता रहे हैं? मुझे लगता है कि rahul gandhi जी को ऐसा लगता है कि हिंदुत्व को मिटाए बिना, हिंदुत्व को ख़त्म किए बिना, हिंदुओं को गाली दिए बिना, हिंदुओं को क्रिटिसाइज किए बिना बीजेपी को नहीं हराया जा सकता। पहले वो समझते थे कि बीजेपी हिंदुत्व है, अब उन्हें लगता है हिंदुत्व ही भाजपा है। आज उन हिंदुओं को बड़ी ठेस लगी होगी, बड़ी तकलीफ हो रही होगी जिन्होंने इन्हें वोट दिया है। ये बहुत बड़े चिंतन का विषय है और पूरे विपक्ष के उन नेताओं को भी सोचना पड़ेगा। मैं पूरे विपक्ष के राजनीतिक दलों के नेताओं में पूछना चाहता हूं अखिलेश यादव जी से, जवाब दें ममता बनर्जी, तेजस्वी यादव बताएं, rahul gandhi जी को उन्होंने अपना नेता चुना है। अखिलेश यादव जी, तेजस्वी यादव जी, लालू यादव जी, ममता बनर्जी जी, अरविंद केजरीवाल जी, सब बताएं, क्या हिंदू हिंसक है? क्या हिंदुओं ने आपको वोट नहीं दिया है? जिन हिंदुओं ने आपको वोट दिया है वो कितना दुखी हो रहे होंगे। क्या पूरी कम्युनिटी को हिंसक बताया जा रहा है? मुझे लगता है कि राहुल जी को हिंदू समाज से क्षमा याचना करनी चाहिए, जो वो नहीं करेंगे। फिर भी मैं अनुरोध कर रहा हूं और मैं अपेक्षा करता हूं कि उन्हें करनी चाहिए।
आपको नहीं लगता तरीके से rahul gandhi का रवैया रहा पार्लियामेंट के अंदर, और उन्होंने प्रधानमंत्री के ऊपर भी कटाक्ष किया कि प्रधानमंत्री बायोलॉजिकल नहीं है, अवतार हैं, इनकी सीधी बातचीत परमात्मा से होती है। इस तरह के बातों से एक बड़े समाज को आज आघात पहुंचा है। प्रधानमंत्री को जो लोग फॉलो करते हैं, देश ही नहीं विदेश का भी जिक्र होता है उन तमाम लोग।
देखिए, सवाल एक व्यक्ति का नहीं है, सवाल एक पार्टी का नहीं है, सवाल भारत का है, सवाल भारत के अस्तित्व और अस्मिता का है। प्रधानमंत्री किसी पार्टी का, किसी एक राज्य का नहीं होता। प्रधानमंत्री जब बन जाता है तो भारत को रिप्रेजेंट करता है, उसका सम्मान होना चाहिए, जो rahul gandhi करना नहीं चाहते। rahul gandhi जी नरेंद्र मोदी से इतनी नफरत करते हैं कि उनसे नफरत करते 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 वो इस देश से नफरत करने लगे। और ये ईर्ष्या, उनका जो भाव है, ईर्ष्या का जो भाव है, ये उनके शब्दों में आ जाता है। हमारे यहाँ संस्कृति है, हमारे यहाँ सभ्यता है। वो लोकसभा अध्यक्ष के ऊपर भी टिप्पणी कर रहे हैं। लोकसभा अध्यक्ष ने आज बहुत अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया कि ये हमारी संस्कृति का हिस्सा है, हमसे कोई बड़ा आता है हम उसे प्रणाम करते हैं, लेकिन भारत की संस्कृति की बातें राहुल जी की समझ में नहीं आ सकती। उनकी समझ में भारत की संस्कृति और सभ्यता की बातें नहीं आएंगी जिनकी परवरिश विदेशी तरीके से हुई है।
अभय मुद्रा की बात, विदेशी सभ्यता की बात करते हैं तो अभय मुद्रा का जिक्र कर रहे हैं कि तमाम धर्मों में अभय मुद्रा का मतलब उनके पार्टी की तरफ इशारा है, शांति का एक संदेश है अभय मुद्रा में। वो रिलीजन की बात करें तो चाहे वो इस्लाम हो, तो एक आपको लगता है धार्मिक पकड़ rahul gandhi की बढ़ी है?
मुझे लगता है उन्हें मुद्रा का अर्थ ही नहीं पता। वो मुद्रा वो सोच रहे होंगे धन, पैसा, करेंसी। आप तो अभय मुद्रा की बात करते हैं। उनकी टीम ने उन्हें कुछ सिखाया होगा सुबह। उनका क्या लेना देना साधना से, उनका क्या लेना देना संस्कारों से, उनका क्या लेना देना भारत की संस्कृति और सभ्यता से। कभी उनके मुंह से सुना है कि वंदे मातरम का नारा सुना है आपने? कभी उनके मुंह से सुना प्रणाम शब्द सुना है, राम राम सुना है, भारत माता की जय सुना है? कभी आपने उनके मुंह से सुना है? नहीं सुना होगा। ये सब की सब जो बातें हैं ये सब बेईमानी है। हिंदुओं को गाली देना तो उनका शौक बन गया, फैशन बन गया है। पर आज सवाल ये है कि लोकसभा के पटल पे जो rahul gandhi जी ने पूरे हिंदू समाज को गाली दी है, क्या उससे अखिलेश यादव सहमत है? जवाब देना। ये वो सब नेता हैं जिन्होंने अपना नेता राहुल जी को चुना है।
मेरा सवाल कांग्रेस पार्टी से नहीं है, मेरा सवाल आज विपक्ष के उन नेताओं से है जिन्होंने rahul gandhi जी को अपना नेता चुना है। क्या हिंदू समाज हिंसक है? क्या हिंदू समाज हत्यारा है? क्या हिंदू समाज अहंकारी है? क्या हिंदू समाज जो भी राहुल जी कह रहे हैं उससे सहमत है? ये जवाब इनको देना चाहिए और देना पड़ेगा।
आपको नहीं लगता है कि राहुल का जिक्र किए और जो बात आप कह रहे हैं, तस्वीरों तस्वीर भी उन्होंने दिखाई, तो एल ओ पी के नाते इंडिया अलायंस की तरफ से आम सहमति बनी होगी इस बात पर, तभी rahul gandhi ये तमाम वक्तव्य दे रहे हैं, वो तस्वीरें दिखा रहे हैं। इंडिया अलायंस की सहमति के बिना वो कैसे कर सकते हैं?
देखिए, विपक्ष के नेताओं ने राहुल जी को अपना नेता चुन लिया, लेकिन विपक्ष के नेताओं को ये समझना चाहिए कि कांग्रेस को बर्बाद करने में उन्हें पंद्रह वर्ष लगा, पूरे विपक्ष को, पूरे विपक्ष की नैया डुबोने में उन्हें कितना समय लगेगा। आज तो पहला दिन है, अभी तो शुरुआत है। इफ्तिदाई इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। जिस तरह से कांग्रेस को बर्बाद किया है राहुल जी ने, पूरे विपक्ष को भी बर्बाद करने का, बर्बाद करने में उन्हें ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। पूरे विपक्ष को जवाब देना पड़ेगा कि क्या हिंदू समाज हिंसक है। बस।
आखिरी सवाल है, rahul gandhi अग्निवीर पर भी बोल रहे थे, इस स्कीम की भी उन्होंने कड़ी आलोचना की, राजनाथ सिंह का भी उन्होंने इसमें जिक्र किया और कहा कि कैसे नौजवानों को जो है इस अग्निवीर के तहत जो है बर्बाद किया जा रहा है, सेना को भी कहीं ना कहीं बर्बाद करने की कोशिश।
देखिए, मैं ऐसा मानता हूं, जो सरकार होती है वो एक कोई स्कीम लाती है, दूसरी सरकार दूसरी लाती है। स्कीम की आलोचना करना आपका लोकतांत्रिक अधिकार है, आप करिए, पर देश की सेवा में वो जाता है जिसमें देश के लिए जज्बा होता है। अगर दस साल देश की सेवा करने का मौका मिले तो अच्छा, चार साल मौका मिले वो भी अच्छा, चार पल को भी अगर देश की सेवा में जाने का मौका मिलता है वो भी हम अपना सौभाग्य समझते हैं। हम मां भारती के सपूत हैं साहब। उनसे पूछो ना जो देश की सीमाओं के ऊपर खड़े होकर के रात दिन देश की सुरक्षा करते हैं। तो इस जज्बे को ये नेता नहीं समझेंगे, ये नहीं समझेंगे, इनकी समझ में नहीं आया, इनके दिमागों से वो सॉफ्टवेयर ही गायब हो गया है। देशभक्ति का सॉफ्टवेयर, राष्ट्रभक्ति का सॉफ्टवेयर, सनातन का, धर्म का, परंपराओं का, ये सॉफ्टवेयर गायब हो गया है। अब उसे दोबारा अपलोड करने के लिए पता नहीं।